इस आयोश आयोश कि मेजर्मेंट के बारे में क्या जानते हैं कि अमाँ पेकप अब आजा रही है सबको इस बोलो मेजर्मेंट मतलब क्या है साइश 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 के एंधिन रस लेंट के ओर कुछ लोग। कवेट वेट लिसन इसो उड्यमेंट है मिजर्मेंट का मतलब ही अब्द्वेशन हुता है अब आग धूड़ का मतलब ही आब्सवेशन होता है जब भी हम लोग किसी चीज को देखते हैं किसी चीज को अबजर्ब करने के लिए हमें उसे देखना या फिर हमें उसको टच करना चक्से जादा इंपॉर्टन है अब यह अब यह अब्जरवेशन करने के लिए हम लोग कुछ बहुत से कॉमन एक्जामपल लेते हैं एक्सेप्ट भी टेक्सबुक हमारा सुनना बोलना उठना बैठना इस आल आरप पार्डव मेजर्मेंट यह सारे ही मेजर्मेंट के पार्ट है न अब अगर आप लोग इनको क्वांटिटीज में मेजर करते हो तब वहां पर यूनिट के फंक्शन स्टार्ट हो जाते हैं जैस करें आपकर यूनिट स्टार्ट होता है लेकिन उसके पहलो मेजर मेंगे समझ मैं क्या होता है चुछो को अब्जर्व कर ना सिखाया था तो तो डेफिनिशन पर उनिट का इसलिए पर उनिट का इसलिए पहले नहीं बना पा रहे थे अब मेजर कर लिये हो तो आप बनाने इजी हो गया है तो यह मेजरमेंट का कॉंसा इतना है कि मतलब चीजों को देखना अब्सक्राइब करना ताकि वो चीजे आपको एक्टमेंटिक समझ में अब दूसरा फॉर्मेट यहां पर स्टार्ट हो जाता है यूनिट करिनो में वडिमीन बाई यूनिट वैल्यू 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 लाइक वोट लिजरमेंट की वैल्यू मेंजरमेंट की वैल्यू फॉर एक्जाम्पल मैं यहां पर लिख दिया फाइट तो आप बता सकते हो कि यह क्या है मैं किकी वैल्यू हाई लैंप की है मास्च की है टाइंगी है और वह स्की है आप इसको क्लेरिफाइए कर सकते होंगे है क्योंगि इसके पीछे पोगी राफरेंस स्टैंडर्ड नहीं है क्या नहीं है reference standard यह जिसे आप तो unit कहते हो न यह reference standard है क्या है यह मतलब इसको बहुत ही common example में unit बोल सकते हैं लेकिन exact यह क्या है reference standard है अब यह जो phi है यह physical quantity है phi क्या है physical quantity मतलब quantity होती न जब अगर हम लोग कहीं पर भी वेजटेबल खरिबने जाते हैं तो हम लोग वहाँ पर कॉंटिटी बोलते हैं कि लाइक वन केजी, टू केजी, थी केजी, पोर केजी, फाइक केजी, शिक्स केजी सो वी अर्शोइं सम् कॉंटिटी ओवगे तो याद रखना ये फिजिकल कॉंटिटी किस से बिलॉंग कर रहा है मास से और ये कब पता चलेगा जब उसके पीछे हम उसकी यूनिट लिखेंगे क्या लिखेंगे उसके पीछे यूनिट यूनिट और इसी का दूसरा नाम क्या है मतलब ये के जी फाइक को मेजर करेगा और बता देगा कि भई यहां पर 5 kg की कॉंटिटी वर्क कर रही है तो डेफिनेशन ज़्ला द्यान से सुनना इसे हम लोग यूज करते हैं for the measurement of physical quantity मतलब यह किसको मेजर कर रहा है फाय को जिससे आपको पता चल जाएगा कि यह मास है क्या है यह मास जो वैल्यू दी गई है वह मास की वैल्यू है समझे सब लोग इसे करेंग और बताए कि वह किस से बिलॉंग करता है तो यह स्टेप किस से बिलॉंग करता है मास से अगर मैं फाइव मीटर लिग दूँ तो अब यह किस से बिलॉंग करेगा अब किस से बिलॉंग करेगा ताइम समझ में आ रहा है यूनिट का काम क्या होता है यूनिट आपको इग्जक्ट बताता है कि वह जो फिजिकल क्वांटिटी है वो इग्जक्ली किस से बिलॉंग कर रही है एसकी ऌने बिल है ये सबस्क्रण बता सब्सक्राइब değişेरिक में पेड़ेशन दूलीए वह सτεंडर रैफरेंस अधिर अगlor नहीं के दोछ पिरор अधिशन गेर अदिखल सथरीं इस इस प्रईट कर राफरेंस स्टंडर्ड is used for the measurement of is used for the measurement of is used for the measurement of physical quantity physical quantity is known as unit is known as unit samjai yes sir so you are using the reference standard for the measurement of physical quantity don't worry guys you can throw up the tomato and take these work especially if you can go to the kandhi to try to do the kandhi. ते प्रिम्ट में लाएंगे और फिर लाकि उसे तिजोरी में रख लेना है तो आज करना आज का एक्सपरिमेंट इसर एक्सपरिमेंट ट्राय करते भी हो या फिर खाली एसर बोल देते हो मतलब यह डायरेक्क मतलब ना इसे बेशर्मियत कहते हैं अभी ट्राय करो देखो फिजिक्स फिल करने वाली चीजे हैं यह सर तब घर को तोड़ो फोड़ो पुरा सही तरीके से ताकि टॉर्क फोर्स लॉज अमोशन सब कुछ पता चले जो आप लोग अचली जानते हो को सीजी एस मक्स अप्याइस उसको बाद में लोग बात करेंगे लेकिन सबसे पहले में पॉइंट पे बात करते हैं basically यह जो systems है that system which is having a pair of two groups I repeat that system which is having a pair of two groups fundamental units and derived units fundamental and derived units सुना आप लोगोने that unit systems which is having a pair of two groups fundamental units and derived units यह सुना सब लोगोने yes guys fundamental का मतलब है कि basic fundamental का मतलब क्या है बेसिक अगर और भी इनको सिंपल में करूं तो फंडामेंटल का मतलब हो गया आपके पापा और डिराइव्ड के मतलब हो गया आप लोग अब चलो आज मेजर करते हैं कि बहुत क्या डिफरेंसेज आपके पापा और आप में अब कोई मुझे यह नहीं को सार बाप वह बाप ऐसे नहीं मुझे यह बताओ पाकट मेनी तो किस से मांग के पपक पापा के पापा डिशता है нет नहीं नो तो आपके पापा किसी समांग रहे हैंगा नहीं वो किसी पर डिपेंडेंडेंडेंड नहीं है इस इंडिपेंडेंडेंडेंट्ट तो पंडा मेंटल कौण सी कॉंटिटी हो गई इंडिपेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडें पंडामेंटल का जडरादा अधिनेशन दिहांस लो, फिसिकल कॉंटिटी विच दसने पाझट देपन उफ यदर फिसिकल क्वंटिटी वार घर मिजरमंटी अधिने पंडामेंटल का अधिने अधिनेंटल की लिए इस पर थे डिपन नहीं होता, is that clear everyone yes sir then what about the derived then what about the derived quantity quantity which depends on fundamental fundamental derived the unit which depends on fundamental units is known as derived quantity very nice fundamental independent derived dependent okay fundamental the physical quantities the physical quantities which do not depend on any other physical quantities for their measurements are known as fundamental quantities very good very good what about the derived Ayush let me know the definition of derived quantity physical quantity which is dependent on the physical quantity for their measurement is called derived quantity very nice कि याद रखना फिजिक्स में किसी भी चीज को अगर आपको बाहड करना है तो सिंप्ली उसको समझ लो चीजे याद हो गए जैसे कि अभी यह फंडामेंटल डेराइब्ट क्लियर हुआ आप लोगों को तो यह मतलब मेजरमेंट की पावर होती है अगर आप लोग सही से किसी चीज को मेजर कर लो तो डेफिनेटल वह चीजे बाहाड हो जाती है और उनको आप और प्राइक करोगे रट्टा मारोगे तो मेंट पॉइंट ही गायब हो जाएगा और इसपर इंड़बेंडेंट और इंडबेंडेंडेंट कॉनसेप्ट नहीं मेंशिन किया मतलब पूरा तो मेंन पॉइंट के बारे में पता ही नहीं होगा समझ रहे हैं आप लोग आप लोग तो अब गाइस जड़ा थोड़ा डिटेल में बात करते हैं fundamental quantities को अपने समझने के लिखा system of units उसके नीचे लिख लो it is a pair of two groups fundamental quantity and derived quantities अपने समझने के लिख के रखो ताकि याद रहे हैं झाद यट सिंके सकार्गा झाद अजिख्ट लूह झा झालों कॉ धूल दनespère दिसह सबसे पहले हमारा कॉंसेट था फंडामेंटल कॉंटिटी तो गैस इतना याद रखना वी हविएविगा सेवन तैपस फंडामेंटल कॉंटिटी इन दिस वर्ड कितने टाइप सेवन अपने पास ऐसी सेवन कॉंटिटी जो अपने मेजर्मेंट के लिए किसी दूसरों पे डिपेंडेंट नहीं होता इस गट्रेयर एवर्वन सबसे पहला है जरह दिहान देना हां सबसे पहले लेंग लेंग का यूनिट मीटर सेकेंड मास मास का यूनिट केजी ओके थर्ड टाइम ताइम का यूनिट सेकेंड पूर्थ तेम्परेचर तेम्परेचर का यूनिट क्यू आ वन दे रीजिन वाइ Calvin Q Let me know Degree Celsius क्यू नहीं There is some reason behind it Yes Ayush, Rachi Sir, Degree Celsius Depend रहती है Calvin In this year Scale है सब कुछ Dependent थोड़ी नहीं है वो तो convert करते हैं कोई reason होना चाहिए तो reason यह है कि Degree Celsius क्या बोलता था पता है जीरो डिग्री पर वाटर गेट क्विज़िस और हंडिड डिग्री पर वाटर गेट डोई अब Calvin का यह मानना था कि अगर जीरो डिग्री पर वाटर गेट फ्रीस तो अगर इंसान याद रखना human being को जिंदा रहने के लिए इंसान को जिंदा रखने के लिए we required a heat क्या चाहिए होती है अपने को heat अगर यहाँ पर कोई भी heat नहीं है उसने पूछा is there any heat available on zero degree Celsius so at that time वहाँ पर आंसर था कि नहीं है zero degree Celsius पर अगर water freeze हो गया है it means there is no heat so Calvin was curious at that time and he wanted to know कि यह exactly work करता है या नहीं तो उसने जब experiment शुरू किया उस ताम पर तो उसने चेक किया याद रखना इंसान जैसे और भी mammals होते है mammals का मतलब जिनके पास memory gland होता है उन सब को heat चाहिए होता है तो अगर वो zero degree पर तो उन्होंने जब mammals को रखा मतलब माइसिस पर ज्यादा तर एक्सपरिमेंट होता है तो जब उन्होंने जिरो डिगरी पर रखा तो वो देखे कि वो तो भई बड़े बेश्यरम है जिंदा है मरे तो ही नहीं तो जिरो डिगरी पर अगर नहीं मर रहे हो चाहिर सी बात है वहां पर heat है यसानो आप लोगने सुना होगा कि काश्मीर में लदात में माइनस फ़न, माइनस टू, माइनस टू, माइनस ट्री है अब जिरो डिगरी पर heat है तो कैल्विन समझ गहते है कि नहीं भाई यह गलत है इन्होंने जो स्केल बनाया है वो क्या है रॉंग है तब actually wrong नहीं था उनका भी stable था ठीक था लेकिन exact नहीं पता चला था है that zero degree Celsius is not exact zero तो उन्होंने absolute temperature धुमना शुरू किया absolute zero temperature तो वो मतलब डिगरी को कम करना शुरू किया minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, six, seven, eight, nine, ten फिर भी वो मैमल मारा नहीं फिर भी मारा नहीं तो उन्होंने और भी कम किया minus hundred minus one ten, one twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty you know what minus one fifty, minus one eighty कितना ज़्यादा कूल होता है आप तो imagine नहीं कर सकते कितना ज़्यादा कूल होता है liquid nitrogen के बारे में सुना है आप लोगों है अगर liquid nitrogen को आप पी लोना तो जहाँ जहाँ से यह जाएगा वो सारी ज़्यादा crystal की बनती चली जाएगी कितना ज़्यादा कूल होता है बट still वहाँ पर heat था तो नहीं ने और कम किया और करते करते वो minus two seventy three point one five तक पहुँच गए जहाँ पर इस temperature में अगर आप लोग चले गए तो आपके पूरी की पूरी body crystal की बन जाएगी मतलब कांच की और अगर आपको कोई थोड़ा सा भी force apply करें तो जिस तरीके से एक कांच तूटके बिखर जाता है उसी तरीके से आपके body के organ आपके body से अलग होंगे और बिखर जाएंगे मतलब पूरा crystallize हो जाओ गया समझे तो यह है absolute zero temperature celsius के according क्या था जीरो था celsius के according क्या था जीरो डिगरी celsius लेकिन इसे करेक्ट करके Calvin ने कहां तक लेके गए इसको माइनस 72 73.15 यह है absolute zero एक्जेक्ट जीरो है समझे तो absolute zero temperature किस ने दिया यह लिख लेना सब लोग लिख लेना absolute zero temperature invented by the Kelvin and its value is minus 273.15 that's why that temperature which is having a unit Kelvin क्योंकि उन्होंने इसको सही तरीके से solve किया कितना कॉमन सा measurement था कितना सिंपल सा measurement था अगर आप लोग कर लेते तो हो सकता था कि आपका नाम हो इस्सों आइस तो तो आयोष मतलब टेंपरेचर का unit आयोष या पर जैश अंजली काशिश के अरजुन के मतलब करन अरजुन को इस के अरजुन को टेर्ट आवा जारी आपको लेक्श्चर में इन्वॉल्व हुआ करो समझे क्लियर हुए क्लियर हुए क्लियर हुए क्लियर हुए यह सबको यह सब अब टैंप्रेचर के बाद नेक्स्ट है एलेक्ट्रिक करेंट गठ्रिक करेंट अब क्या था अब लेक्ट्रिक करेंट को कैसे मेजर किया था कुनोंने चेक किया की वह रहा है को कंडुक्टर में जब एक साईड में हम करते हैं नो जैसे यह चार्ज हो जाते हैं रहता है तो यह चार्ज हो scholarships लाट 2 जाते हैं ये तो यचार्ज होते हैं तो हो ज AWOL करने लगते हैंल से जगह तो एक जगह से दूसरी जगह ट्रावल करने में टाइम लगता है ना यह सो तो चार्च पर यूनिट टाइम डट वस्टो ऑब्जरवेशन डन बाइदी एंपियर लेकिन मेजर किस नहीं गया एंपियर ने तो यहां पर अपने नाम का यूनिट उसके बाद लिमिनेश इंटेंसिटी मैं यह, हैं नेय को है लिमिनस इंटेंसिटी का यूनिट है कैंडिला और यह है luminous का मतलब होता है light और intensity का मतलब होता है power तो luminous intensity को candles के form में observe करते है that's why it is having a unit candela remember this and after that we are having an amount of substance seventh one last amount of substance and it is having a unit mole मतलब जो हमारे substance है उनको मोल्स के unit में हम लोग observe करते हैं यह seven units है जो fundamental है basic है यह अपने measurement के लिए किसी पर दूसरे पर dependent नहीं होते हैं just like जब आप लोग vegetable खरिदने जाते हो तो उस टाइम पर pen और book साथ में लिगे जाते हो गया तो मतलब वह तो मतलब बेसिक ना एक नॉर्मल पर्सन भी केजी मीटर सेकेंड यह सब बोलता है लेकिन उससे पता नहीं होता है कि वह कौन सी unit को यूज कर रहा है लेकिन आपको तो पता रहना चाहिए साइंस के स्टूडेंट है कि नहीं अजली तो अभी नेक्स नाइम से जभी खरिदने जाओगे तो आप सामने वाले शॉपकीपर को बता देना कि यू आर यूजिंग फंडामेंटल कॉंटिटी कि समझ रहे हैं कि आलू को मेजर करने के लिए आप कौन से कॉंटिटी यूज कर रहा है वंडा मेंटल हो सकता है थोड़ा बहुत चिल्ला है जोचार आलू फिक के मारे ठीक है फिजिक्स है मार खाते खाते समझ जाओगे कि अंजली कि ट्राइक करना है आज बार्गेनिंग नहीं आज बताना है जाएश यह सर प्राइक करना आज ठीक है यह सर करेंगे जादा मार खाऊ को मेरा नामने लेना मैं चारूंगा नहीं तुम जो को मैं मतलब विएविगा जाओव फिजिकल कॉंटिटी इन इस वर्ड विच दस नौट डिपेंड उन अधिए टाइम टंपरेचर एलेक्रिक करन्ट लुमिनस इंटेंटी एन अमांट ऑफ सबस्टेंज अगर युनिट के साथ में इनको बोले तो लेंट का युनिट मां मीटर है मास का केजी है टाइम का सेकेंड है तैंपरेचर का कैल्वीन है एलेक्रिक टेरंट का एंपियर है लुमिनस इंटेंजिटी का कैंडला है एंड अमांट अफ सब्स्टेंजिस का मूल है इस अब दृब मुद्ट एवर्वन इस याद रहेगा सबको वियरेइंज पर शॉब्स को अब ये सबन बेसिक्प है लेकिन उसके पहले काम करो करो को कि हैं इस आधिक दो सब्स्ट है पंडामेंटल कॉन्टिटी गेंड को हैं इस अधिक्या हुआ अगेस आधिक अधिक ब and write down its definition the physical quantity which do not the physical quantities which do not depend on the physical quantities which do not depend on any other do not depend on any other physical quantity physical quantity for their measurement do not depend on any other physical quantity for their measurement do not depend on any other physical quantity directly measured basic what is this basic basic definition clear all of us yes sir next heading is fundamental units next heading is what will be the fundamental units our next heading is fundamental units yes sir okay yes sir next line the units used to measure the units used to measure fundamental quantities the units used to measure fundamental quantities are called fundamental units are called fundamental units yes sir yes sir in this example you write 7 names with units yes sir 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 yes yes sir yes sir yes sir कर दो कर दो नगे लिख अगर खुटर्ण दो कर दो कि अगयों कर दो चुआ कुए तबस फ्रम स्क्षा थौल आपन ऐसे करें सरा प्रम कि और अपन दो अगे। okay next reading क्या लिखोगे derived quantities next reading is derived quantities write down its definition physical quantities other than fundamental quantities physical quantity other than fundamental quantities which depend which depend on which depend on one or more fundamental quantities one or more fundamental quantities one or more fundamental quantities for their measurements or their measurements I repeat physical quantity other than the fundamental quantities which depend on one or more fundamental quantities for their measurements are called derived quantities are called derived quantities do you understand yes sir yes sir okay and after that guys now these derived quantities are called for example force what is used in force mass into acceleration so this is derived quantity yes or no I am this is the unit तो नाम में दिया हुआ है similarly अगर स्पीड है I the P होगा तो क्या होगा डिस्टेंस अपान टाइम एलन मतलब मीटर पर सेकेंड देको एक से ज्यादा यूनिट यहां फे और राइट है अगर हम लोग दूसरा लेलेet ही मोमें. प्रवेटर विलॉसी ओफ दी बॉड़ी तो यहां पर इसका यूनिट है केजी मीटर पर सेकेंड तो देखो यह डिराइब कॉंटिटीज है कौन से कॉंटिटीज है डिराइब जो अपने मेजर्मेंट के लिए दूसरी कॉंटिटीज पर डिपेंडेंट है और ऐसे बहुत सा वो अन्काउंटीबल डिराइब कॉंटिटीज दिखायेंगी यह 7 दिखाय दिए तो fundamental 7 नहीं दिखाय दिए तो डिराइब इस बेरईब अजया है एस अदिख द्राइब इडगल अच़गों डिराइबूनिटीज नेक्स्ट एडिडिश डिदीज यह डिराइब से डिदी कि यह लिखें ऑट यहां हो और यह जो कुछ तर देफिनिए विजे अधिन टो गट्टीज का इंग अट्टार्एव प्यार्ट विज फिज आप देपनेंट which are dependent one or more physical quantities लिके डराइब उनिट्स लिके लिए रिपेट कर लिए रिए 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 रि एक्जाम्पल लिख लो हमें कि अगे आद लिख लिया सब नहीं कि अ आगे बड़ें और अगर गयज यह जो न्यूटन है ना अगर यह न्यूटन की जगे पर अगर इसका एक्चुल फंडामेंटल यूनिट्स में लिखूं तो मास है तो क्या होगा केजी और एक्जलरेशन है तो क्या होगा मीटर पर सेकंड स्क्वेर समझ रहा हूं अगर न्यूटन ना लिखू तो इस तरीके से यह यूनिट लिखा जाएगा पॉर्स का तो तो देखलो एक्स कई ज्यादा मतलब यूनिट्स पर डिपेंडेंडेंट है यह मतलब यह डिराइब यूनिट्स हैं ओगे सब्सक्राइब दनेर्वान ओगे सब्सक्राइब है प्सक्राइब हैं अबया प्सक्राइब यह डिखलों द्रश्ट लिख यहां जाएब अड रहे हैं जाएब इस दुछ निएफलों अच्वान प्सक्राइब there are some systems which dependent on the length mass and time time on length mass and time length mass and time yes sir so guys here is m k s m k s next is cg s cgs और last है f e s यह तीन function है guys m k s का full form है याद रखना है यह तीनों है मीटर किलोग्राम सेकेंड सिस्टम सुना सब लोग ने इसका फिलफार्म यह स्याँ मीटर किलोग्राम सेकेंड सिस्टम दूसरा है सेंटीमीटर स्इंटीमीटर ग्राम सेकेंड स्सिस्टम इस्टं थर्ड है फ्प् फुट पौंड सेकेंड सेकेंड सिस्तम है फुट पॉंड सेकेंड सिस्टम है is that clear everyone सब्सक्राइब कर दो एंटिमिटर ग्राम सेकेंड शिस्टम पूरा पूरा तीनों का बताना है खाली सीजिस का नहीं मिटर किलोग्राम सेकेंड शिस्टम एक और है एंकेश का क्या है बोला मिटर किलोग्राम सेकेंड शिस्टम ओके आयूश यह सब्सक्राइब एंगेसम著 समयलियर केलोग्राम सेकेंड शिस्टम 172 MP3 प्धूण सेकें शिस्टम कने शिस्टम पूर्ख विम पूलोग्राम शैकेंड सिस्टम सेकेंड शिस्टम uważ बूर्भ अब गयूंग यह विरें इतको किलोग्राम शbane केंड मॉर्ड शिटम खू exerc हैंड पूर्पन आप गाइज यहां पर ना में प्रॉब्लम ये था कि फॉर एक्जांपल यहां पर तीन डिपरेंट कंट्रीज ले ले लेते हैं कि यहां पर मैं इंडिया में हूं और आयूश यूगांडा में है और जैश अमेरिका में हैं तो आगर एक इंडियन पर एँडियन अमेरिका में घया और ऑर इन। इंडियन को वन केजी पटाटो चाहिए तो अमेरिका वाला जो बंदा है किया वो समझ पाएगा क्या एक्जाक्लिक कितनी कॉंटिटी उसे देनी है वो पाउड में चिलाएगा आप एजी में चिला होगे मतलब सामने वाले समझ ही नहीं पाइगा कि इसको चाहिए समझने में डिफ्रेंट प्रॉब्लम हो जाएगी यस और अब सेम फॉर्मेट युगांडा में भी अप्लिकेबल होगा ना कि अगर आप वहां पर जाके केजी केजी चिला होगे और वह ग्रैम ग्रैम चिलाएगा इसे तो जगड़ा हो जागा दोने जनके बीच में वे क्या बोलता है पागा लेगा तो तो मतलब यहां पर क्वांटिटीज ऑल वर्ल्ड के लिए सेम रखनी थी ऐसा नहीं कि कोई कहीं पर भी जाया तो मतलब कुछ ऐसा बेसिक टम बनाना था जो सबको इसली समझ में आए इसे कुछ चाहिए थी तो लेवन्थ इंटरनाशनल कॉंफरेंस में साइंटिस्टों का कांफरेंस होता है वहां पर लोगों ने क्या कि एमके एस और एफपी एस को मिक्स करके एक यून यह सबको पता है तो कभी भी कंफूजिन नाम की चीज जनरेट ही नहीं होगी यह सब नहीं होगी यह कभी कंफूजिन जनरेट ही नहीं होगा तो उन्होंने कॉमन बना दिया अभी आपको एस और एमकेस में जन्जट करने की जरूरत नहीं है आप किसी भी कंट्री में जाहोगी यह इंटरनेशनले एकसेप्टेड है मताँ सबके लिए है ठीक है यह सब अभी यह जो गाई सब्सक्राइब करते हैं लेकिन कुछ अलग ही है तो जो अलग है उससे सप्लिमेंटरी यूनिट करते हैं मतलब जैसे एंगल हो गया यह एंगल नहीं आपके फंडामेंटल में आता है नहीं डेराइब्ड में आता है तो कुछ ऐसे है जिनको सप्लिमेंट्री यूनिट कहते हैं हम झाल और प्लेन गेल य उनिट में चैना जाता है जो सप्लीमेंटरी उनिट में हैं तो उसके पहले सप्लीमेंटरी उनिट में जाने के पहले एसा यूनिय विश्च सwood फंडामेंटल उनिट्स लार्ज अमांट अब डेराइब उनिट्स एंड तू सप्लिमेंटरी उनिट्स दोनों सप्लिमेंटरी उनिट्स का नाम है प्लेन अंगल एंगल एंगल दोनों पर अभी अम लोग डिस्कॉशिन करेंगे लेकिन बिफोर दाट अपलोग स्ट्रीटिज, म्केस, सी जेस, एक्पीस के फुल फॉर्म लिखो और सी का फूल फॉर्म लिखो पड़ावट है कि अजय तरॉब्स गर्भा को थे तारी आ्टिया साथ है देल है यह थैर यह थे श्क्राइवर क्वाव ओस्ट ने अम प्रॉस एख लोगा तेट्ट थे में अगए लिए कि लिख लग आई SI unit, either the SI system consist 7 fundamental units SI system consist 7 fundamental units large amount of derived units large amount of derived units and 2 supplementary units and 2 supplementary units SI system consists 7 fundamental units 7 fundamental units large amount of derived units and 2 supplementary units 2 supplementary units and 2 supplementary units done done okay now guys here is what is supplementary units exactly study so concept this is that when we eat we eat so we eat enough protein fruits also available means our food basic means fundamental we have taken fruits but we can't fulfill so what do we do ? Bonvita Chaombras Chaombras Horlex Saralax Kelloggs Kelloggs Do you use all these things or not? Kelloggs complex Yes Yes or no? Why do you use these things? Why do you use these things? Why do you use these things? So that our body can fulfill supplements and fulfill proteins can be fulfilled but the proteins are not only from food and vegetables and vegetables what do we do do we use extra supplements use so that our body can be fulfilled yes or no? Yes or no? Yes sir Yes sir Yes sir Yes sir We use So there were two types supplementary units one is the plane angle 1 second If we are having a plane angle here is the plane angle which should be denoted with the D theta Do you understand? अजे प्लेन आंगल को किस से दिनूट करते हैं थीटा मतलब सिंपल जो आप लोग एंगल यूस करते हो जो थीटा देखते हो एंगल है ना इस जो डाट एंगल ऑर ग्जामपल एंगल किस तरीके से बनता है तो यह एंगल बनाने का तरीका अगर मैं इसको सरकल में चक्करू तो सरकल में किस तरीके से दिखता है यह ज़रा देखलो आप लोग यहां सेंटर से फर एक पार्टिकल है सरकमफरेंस में तो यह इनिशल पॉजिशन है बट सरकमफरेंस में इसका पॉजिशन क्या है? यह कैसे पता चलेगा जब आप सेंटर से रिडियेज बनाओगे? यस और नो? अगर यह A से डिस्प्लेस होके B पे पहुच गया है, तो वापस आपको पॉजिशन चेक करने के लिए क्या करना पड़ेगा? से रीडियस रॉ करना पड़ेगा यसो नू यहां पर एंगल बन गया थिटा यसो नू यह समझ में यह क्या है हमारा सेंटर पॉइंट है अब लेके बीच में जो डिस्प्लेस्मेंट हुआ है इस displacement को ds से दिनोट करते हैं है यहां पर दी थिटा मतलब स्मॉल एंगल है यहां पर जो एंगल है एंगल को घाइज में थोड़ा नीचे लिख रहा हूं देटा दी इसली क्योंकि वह small है तो गैस यही सारे points यहां पर भी लिखना है यहां पर ds which is representing the small displacement from a to b that is our radius r and here we having our d theta which is representing the plane angle so guys अभी जो plane angle है angle किसकी वजे से बना angle यहां पर किसकी वजे से बना let me know that angle which is faced due to a radius the angle traced by the radius which is drawn from the center of the circle to the position of a particle along the circumference of a circle मतब अगर मैं बहुत short में इसे बताऊं यह जो d theta है इसका formula dependent है यहां पर दो चीजों पर पहला displacement और दूसरा radius यह जो angle है यह इन दोनों चीजों की वजे से बनता है तो जो ds है वो displacement है और जो आर है वो radius है तो definition बना सकते हो डेफिनेशन बनाने सिखाया है मैंने क्या होगा of length of rds of a circle to the radius your voice is lagging your voice is lagging simple per unit wala concept kya hoga Ayush कशिश मेरी आवाज आ रही है आपको प्रॉफर कशिश यह सब्सक्राइश कर देफिनेशन बोल सकते हैं इसन पर यूणि रदीश द्समिंग साथ एए डिस्ट्रेश मैं आथ इस पर यूदिश गलत बहुत कि यूण रहा है थे अधिस्ट्रेश्मेंट निविटेटर पर यूदि दिनोमिनेटर बजाएं से जय सर डेपिनेशन डिस्प्टसमेंट पर एनेट इस कोल्ड इस कॉल्ड इस कोल्ड इस कॉल इस कॉल्ड एंग अप लोग फ्रीछ तो निदिटा से डिनोट कर दो लेन एंगल, हेडिंग दो, डी थिटा से दिनोट कर दो, ब्रैकेट में लिख लो मैं रिश्यो वाला फॉर्मेट आप लोगों को दे रहा हूं, ध्यान रखना, ठीक है? और याद रखना है, इसी डिस्प्लिस्मेंट को अर्क लन्थ भी एहते हैं, आप लोगों ने शयाद टेंथ में पढ़ा हुआ, इस डीस को हम लोगों किया कह सकते हैं? अर्थ। इप एकप मानगे की ऊप्लेंट अर्च नॉट अर्थ अर्च अर्च अशिक्षाइ ड़किर ależा थातर वsmot लेंथ ओफ अर्क लेंथ ओफ अर्क ब्रैकेट में डिस्पेस्मेंट लिख लो ताकि आपको याद रहे and close the bracket the ratio of length of arc in bracket displacement है लिखें आपको आपने लिखें आपको कि ये कि आपको छान प्रिंटर में अर्क वाइद कर्सक्रा के विए जिए पहले लिखलों में बताता हक्ड़ा राइड़ा, भाइडर्प लेंथ ओफ अर्क इंग ॉइन डैकर दिस्प्लस्मेंट of an circle of an circle of an circle to the radius r of an circle to the radius r to the radius r small r keep it in a bracket of the circle of this circle is called is called what very nice kashish right kashish right very nice okay definition yes sir now guys write this formula diagram and its unit is it's unit is radian short me is called rad with time yeah झाल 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 सभाज में आया पॉइंट्स सभाज में आया प्ले एंगल की जोर थम्में क्यूं पड़ी यस्जर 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 इस बेटर कि मतलब आप लोगों के सरे पॉइंट्स क्लियर होने इंपॉटंट है यह बात याद रखना सब्स यह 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 मुझे डेरिवेशन का याद दिलाना जरूंग यह यह अंजली अंजली डेरिवेशन प्राक्टिस किया था क्या यह यह डेको डेरिवेशन में एक ही चीज़ के डाउट मुझे दखता है जहां तक क्रियेट हो सकता है कि कोई भी टोटल टर्म को find out करने के लिए we always do the integration तो हम लोग अगर total work find out कर रहे हैं तो smaller work को हम लोग को integrate करना होता है तो हम लोग यहाँ पे initial to final का concept use कर लेते हैं और दूसरा था यह formula x raised to n dx तो इसका formula था x raised to n plus 1 divided by n plus 1 तीसरा मातब जब bracket में हम लोग के पास कोई टाम आ गया जैसे कि x square upon 2 आया था ओके तो फार एक्जामपल 0 L नहीं हम लोग A और B ले ले लेते हैं यहाँ पे A ले लिया और यहाँ पे B तो इस जगे पे A B को अगर solve करना है तो step कैसे लिखेंगे हम लोग लेक बी स्क्वार अपॉंट टू इस स्क्वार अपॉंट टू माइनस इस स्क्वार अपॉंट टू इस तरीके से लिखता है फाइनल माइनस नेशियल यह तीनों बेसिक इंपॉर्टन पॉइंट है जिसमें confusion create हो सकता मेरे हिसाब से अंजली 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 आवाज आ रही है हां हां स्टेटमेंट किदर से वह नहीं समझा स्टेटमेंट में कैसे लिखेंगे किसको स्टेटमेंट में लिखना है मतलब सावर करने से पहले वह गिवन सेक्में राथ आ कुछ नहीं जितना listen listen जितना मैंने तीया क्लिर हुआ है कि remain now सबाख उतना ही लिखना जाए सब थैरी कि सबिए और याद रगने जितना उत्त Champions लिए बहुत Billy सबेड़ कर सकते कि okay okay everyone bye take care thank you